हेलो एवरीवन, मैं विश्वजीत सिंह आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 010 का June 2021 के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने वाले हैं। दोस्तों, ये क्वेश्चन पेपर इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन पेपर को हम डिटेल में समझेंगे, क्वेश्चन क्या कह रहा है, किस तरह से हम उसके वो समझ सकते हैं, किस तरह से उसका आंसर एक्सप्लेन कर सकते हैं, उसको हम डिटेल में जानेंगे। बट वीडियो को हम कोशिश करेंगे ज़्यादा लंबा ना बनाएं, छोटे छोटे वीडियो के अंदर में ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। और इससे पहले भी मैंने कई सारे क्वेश्चन पेपर की वीडियोस डाल रखा हूँ, उन वीडियोस को भी जरूर देखिए, उससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपका दो रिक्वेस्ट रहेगा। फर्स्ट रिक्वेस्ट ये है, अगर आप MA History के स्टूडेंट हो और अच्छे नंबर लाना चाहते हो, आपके पास टाइम कम है, तो The E Nub पर बहुत सारी MA History की वीडियोस डली हुई हैं, उन वीडियोस को जरूर देखें, उससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। और उन्हीं वीडियोस में से एक वीडियो है लास्ट फाइव ईयर क्वेश्चन पेपर की वीडियो, जहां पर लास्ट पाँच साल के जो क्वेश्चन पेपर है उसको सॉल्व करवाया गया है। उस वीडियो को जरूर देखें। देखिए, जब एग्जाम पास आ चुका होता है, टाइम कम होता है, तो जितना ज़्यादा हम क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हैं उतना ज़्यादा बेनिफिट होता है। क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने से क्या होता है कि हमें पैटर्न पता चलता है कि क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन का पैटर्न क्या है, किस तरह से क्वेश्चन बन रहा है, उसका आंसर हम कैसे लिख सकते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है, रिपीटेड क्वेश्चन क्या है, ठीक है, आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस होती चली जाती है। तो वो हमें एग्जाम के अंदर में नंबर बूस्ट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप सभी व्यूअर्स से कि The E Nub की सारी वीडियोस देखें और उन सभी वीडियोस के अंदर में एक लास्ट फाइव ईयर की वीडियो है वो भी देखें, आपके नंबर के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है एक सजेशन के तौर पर। यहाँ पे एक रिक्वेस्ट और रहेगी दोस्तों कि जो भी व्यूअर्स हैं अगर वो वीडियोस को देख रहे हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। आपके एक एक लाइक शेयर सब्सक्राइब करने से हमें मोटिवेशन मिलता है और हम और अच्छे से मेहनत करके और वीडियो बना पाते हैं। चलिए हम अपना क्वेश्चन पेपर स्टार्ट करते हैं। देखिए, हर क्वेश्चन पेपर के अंदर में मैं एक चीज़ बताता हूँ कि जो टाइम है वो तीन घंटे की है और पूरे क्वेश्चन पेपर की जो जान होती है वो टाइम मैनेजमेंट होता है। ठीक है, आपको भले ही क्वेश्चन पेपर पूरा आता हो, आपने बहुत अच्छे से तैयारी कर रखा है, पर अगर आपका टाइम मैनेजमेंट अच्छा नहीं है तो आप सॉल्व नहीं कर सकते, आपके अच्छे नंबर नहीं आ सकते। तो टाइम मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है पूरे क्वेश्चन पेपर के अंदर में, जो वर्ड लिमिट है वो इंपॉर्टेंट होता है। आपको हमेशा हर एक आंसर को लिखते समय वर्ड लिमिट्स को मैनेज करना है। ठीक है, कि कितने वर्ड्स के अंदर में आपको आंसर खत्म करना है, कितने वर्ड्स हो चुके हैं, कितना लिखोगे तो होगा आंसर कंप्लीट, ये आपको हमेशा ध्यान रखना है। वर्ड लिमिट के अंदर में ही आपको चलना है। वर्ड लिमिट से बाहर गए आप तो सब कुछ सब कुछ खत्म हो जाता है। ठीक है, वर्ड लिमिट का आपको विशेष यहाँ पे ध्यान रखना है। ठीक है, तो ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ है, टाइम मैनेजमेंट और वर्ड लिमिट। चलिए हम अपना क्वेश्चन पेपर को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन आता है आता है भारत के प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरों और उनके संबंध में विद्वानों के विचार। अब देखो, जब हम बात करते हैं प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरों के, तो सबसे पहले हम समझते हैं प्रारंभिक ऐतिहासिक नगर है क्या। देखो, भारत के अंदर में आज मैं दिल्ली में रहता हूँ, तो दिल्ली पूरा आसपास में हाई राइज बिल्डिंग्स हैं, आसमान को छू रही है बिल्डिंग्स को। तो ऐसा है नहीं कि आज के समय में ही ये डायरेक्ट एकदम बन गया होगा एक बार में। पहले छोटी छोटी बिल्डिंग्स थी, छोटे छोटे घर थे, धीरे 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 समय के साथ क्या वो विकास हुआ, आगे बढ़कर यहाँ पे हाई राइज बिल्डिंग तक हम पहुँचे। उसी तरह से जब हम प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरों की बात करते हैं तो वो किस तरह से विकसित हुआ, पूरा उसका साइकिल किस प्रकार का था विकास का, किस प्रकार से उसने ग्रो किया, उसके बारे में हम स्टडी करते हैं। उनका व्यापारिक संबंध किस प्रकार का था, उनका राजनीतिक संबंध किस प्रकार का था, उसको हम स्टडी करते हैं। आपस में जो इमारतें बनी वो किस प्रकार से बनाई गई, किस तरह का आर्किटेक्ट था, किस तरह से बनाने का नज़रिया था, क्या रीज़न था, उसके बारे में जब हम स्टडी करते हैं तो उसको हम प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरों के संबंध बताते हैं। ठीक है, अब देखो संबंध बता कौन रहा है। जैसे आप हड़प्पा सभ्यता के बारे में पढ़ते हो, मैं तो कभी आज तक गया नहीं हड़प्पा सभ्यता को देखने के लिए, कहाँ पर है, जाने की इच्छा है पर गया नहीं हूँ, तो हमें फिर भी हमें जानकारी है। तो कैसे पता चला? तो विद्वानों के थ्रू पता चला, जो उस चीज़ को स्टडी कर रहे हैं, ठीक है, जो उस क्षेत्र को, जो उस एरिया को स्टडी कर रहे हैं, जो उस नगर को स्टडी कर रहे हैं, उनके थ्रू हमें पता चलता है। अब देखो जो भी इतिहासकार है, जो भी विद्वान है, उसका भी आपस में मतभेद है। मतभेद ऐसा नहीं लड़ाई झगड़ा चल रहा है, मतभेद कॉन्फ्लिक्ट है विचारों का। विचारों का कॉन्फ्लिक्ट कैसे है? मान लो एक इतिहासकार ने बोला कि हड़प्पा सभ्यता के जो नगर विस्तार है वहाँ पे गलियों का स्वरूप बहुत अनोखा है, यहाँ पे समकोण पर काटती है, इसका रीज़न ये है। पर दूसरा इतिहासकार बोलता है नहीं नहीं, यहाँ पे जो समकोण पे काटने का रीज़न कुछ और हो सकता है, यहाँ पे ये रीज़न नहीं है। ठीक है, तो वहाँ पे जो रीजंस को लेकर जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ ना, कोई कहता है ये है, कोई कहता है ये है, तो वो कॉन्फ्लिक्ट बनता है, वहाँ पे मतभेद बनता है। तो जितने भी आज के समय में भारत के नगरीय संबंधों के बारे में जब आप पढ़ते हो, नगरीय विकास के बारे में पढ़ते हो, तो विद्वानों के अंदर में मतभेद है। कुछ कहते हैं कि इस दौर में विकास हुआ होगा, इस प्रक्रिया से विकास हुआ होगा, कुछ कहते हैं नहीं, कुछ पर विकास का रीज़न कुछ और मानते हैं, कुछ और मानते हैं। ठीक है, तो ये रीज़न यहाँ पे रहता है। ठीक है, अगर एक फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एक और चीज़ मैं आपको बताऊँ तो जैसे हड़प्पा सभ्यता की हम बात करते हैं तो हड़प्पा सभ्यता में बहुत सारे इतिहासकार विदेशी व्यापार को इंक्लूड करके चलते हैं कि हड़प्पा विकास किया इतना ज़्यादा जल्दी से, उसका रीज़न रहा होगा विदेशी व्यापार, क्योंकि बहुत सारे ऐसे पदार्थ मिले, ऐसे वस्तुएं मिली जो हड़प्पा के अंदर में उपलब्ध नहीं थी, फिर भी हड़प्पा के अंदर में मिली। ठीक है, तो मान के चलते शायद विदेशी व्यापार रहा होगा जिसके कारण से एक जगह से दूसरी जगह ही आया है। ठीक है, पर वहाँ पे कुछ इतिहासकार मान के चलते नहीं नहीं ये विदेशी व्यापार नहीं रहा होगा, ठीक है, आपसी संबंध रहे होंगे इधर से उधर से कहीं से आने का, पर व्यापार का साक्ष्य नहीं मिलता। ठीक है, तो इस तरीके से माना जाता है। तो यहाँ पे क्या इतिहासकारों में आपसी मतभेद है, पर एंड ऑफ द रिजल्ट ये आता है कि जितने भी इतिहासकार हैं वो भारत के विकास के स्वरूप को दिखाते हैं, किस तरह से नगरों का विकास हुआ। एक बार में तो विकास नहीं हुआ ना, तो उसका पूरा साइकिल क्या है, किस तरह से विकास करता गया, वो उसको हम दिखाते हैं। तो जब आप इस क्वेश्चन का आंसर लिखोगे तो आप क्या दिखाओगे, भारत के प्रारंभिक नगर किस प्रकार के थे, किस प्रकार से वो बने, किस प्रकार से उन्होंने ग्रो किया, उस पूरे साइकिल को दिखाओगे। किस इतिहासकार के द्वारा क्या विचार व्यक्त किया गया वो आप बताओगे। तीन चार इतिहासकार को पकड़ो, वहाँ पे बताओ, ठीक है, अच्छे नंबर बन जाते हो और अच्छे से एक्सप्लेन आप कर सकते हो। ठीक है, क्वेश्चन समझ में आया आपको, आंसर समझ में आया क्या लिखना है इसके अंदर में। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं फिर हम। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आता है हमारा, हड़प्पाई नगरों में शिल्प उत्पादन के विभिन्न पहलुओं का परीक्षण कीजिए। अब देखो ऊपर वाले एग्जाम, ऊपर वाले क्वेश्चन के अंदर में मैं हड़प्पा के शिल्प उत्पादन के बारे में बात करता, विदेशी व्यापार के बारे में बात कर रहा था।
अब देखो शिल्प उत्पादन भी ना दो भागों में बटा हुआ था। एक क्या था, लग्जरी आइटम के तौर पे माना गया, ठीक है, विलासिता की वस्तु है। दूसरा क्या होता, आम लोगों के लिए। तो शिल्प उत्पादन के अंदर में भी, जैसे हड़प्पा के अंदर में शिल्प उत्पादन के कई जगह पर साक्ष्य मिलते हैं, ठीक है, साक्ष्य उसके अंदर में भी ये चीज़ें देखने के लिए मिली। विद्वानों का ये मानना था कि कुछ जो प्रमाण थे वो विलासिता की वस्तुओं की ओर इशारा करते थे। विलासिता वस्तुएं क्या होती है, लग्जरी आइटम, ठीक है। अब लग्जरी आइटम क्या, तो लग्जरी आइटम सब लोग नहीं अफोर्ड कर सकते ना, सब लोग नहीं लेके चल सकते। तो एक तो लग्जरी आइटम हो गया जो कुछ लोगों के पास हुआ करता था, वो हमें पता कैसे चला कि कुछ लोगों के पास था। जैसे देखो नगर के आसपास में शवदाह मिले, जहाँ पे जो लाश होती थी दफनाया जाता था लोगों को, मृत लोगों को दफनाया जाता था, शवदाह जिसे कहते हैं या मृतदाह कहते हैं जिसे। तो उसके अंदर में कुछ उनकी जो मूलभूत चीज़ें होती थी वो भी डाला जाता था, जो कुछ ज़रूरी की चीज़ें होती थी, सामान होता था वो भी डाला जाता था। जब उसकी खुदाई हुई तो कुछ में तो जैसे जो गरीब लोग थे वहाँ पे जानवर की हड्डी, कुछ और मिट्टी के बर्तन, ये सब मिले, पर वहीं पर कुछ जो अमीर लोग हुआ कर होते होंगे तो वहाँ पर शिल्प उत्पादन के कई सारे पदार्थ मिले, बाकी चीज़ें मिली, मृतभांड मिला। तो ये भी दिखाता है कि विलासिता, जो शिल्प उत्पादन जैसे जो चीज़ें वो विलासिता वस्तुओं के लिए भी अलग से बनाई गई थी और गरीबों के लिए अलग से थी, ठीक है, मिट्टी के बर्तन और वो शिल्प उत्पादन का अगर हम बात करते हैं तो कई जगह पर हमें इसके साक्ष्य मिलते हैं हड़प्पा के अंदर में। शिल्प उत्पादन के, कालीबंगा ले लो, लोथल ले लो, यहाँ पे हमें प्रमाण मिलते हैं कि किस तरह से शिल्प कार्य किए जाते होंगे, ठीक है। शिल्प कार्य एक विदेशी व्यापार का अट्रैक्शन का भी केंद्र देखा जाता है। शिल्प कार्य किस तरह से विकसित हुआ, किस तरह से फैला हुआ। हड़प्पा के अंदर में शिल्प उत्पादन कार्य जो था एक क्षेत्र में सीमित नहीं था, पूरे क्षेत्र में इसका फैलाव हुआ। साथ साथ में ये भी माना गया कि इस शिल्प उत्पादन के आधार पर विदेशी व्यापार को भी अट्रैक्शन मिला होगा, विदेशी व्यापार भी किया गया होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे हड़प्पा का जो शिल्प उत्पादन है वो आप उसको डिफाइन कर सकते हो कि कैसे शिल्प उत्पादन विकास किया, कैसे ग्रो किया, वो आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो, ठीक है, समझ में आता है। अगला क्वेश्चन हमारा बनता है तक्षशिला घाटी से। तक्षशिला घाटी, ठीक है, तक्षशिला घाटी में नगरों का विस्तृत वर्णन कीजिए। अब देखो तक्षशिला घाटी के अंदर में नगरों का विस्तार हुआ, तो नगर किस प्रकार से बने, किस प्रकार से विस्तार हुआ, उसके बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं। देखो जब हम तक्षशिला घाटी की बात करते हैं तो आज के समय में जो ये वर्तमान स्थिति है तक्षशिला की, पाकिस्तान और सिंधु और झेलम नदी के जो बीच में जो पोतवार पठार है उसके पश्चिम भाग में यहाँ तीन नगर हैं, ठीक है, तीन नगर हैं। कौन कौन से? भीर टीला, भीर टीला, सिरकप और सिरमुख। इनकी खुदाई में पुरातात्विक साक्ष्य प्राप्त होते हैं। जो टाइम पीरियड रहता है 500 ईसा पूर्व से लेकर 500 ईसा का रहता है। और इसके मध्य में जो भीर टीला प्राचीनतम अवशेष मिले हैं, सिरकप के यहाँ पे भी जो अवशेष मिले हैं और सिरमुख के यहाँ पे जो अवशेष मिले हैं, वो बताता है तक्षशिला घाटी को कि किस तरह का घाटी रहा होगा। मेनली कहने का मतलब क्या, सिंध और पाकिस्तान का जो झेलम नदी है उसके पास में जो पठार बहता है, ठीक है, पठार बहता नहीं है, पठार जो है पहाड़ एक तरह का, ठीक है, पोतवार पठार जिसे हम बोलते हैं, उसके जो पास की पूरी घाटी को हम तक्षशिला घाटी के तौर पे जानते हैं। ठीक है, यहाँ पे तीन नगरों की बात करके चलते हैं हम। यहाँ पे तीन नगर कौन कौन से आते हैं? भीर, भीर टीला, सिरकप और सिरमुख। ठीक है, इनकी बात करके चलते हैं। अब देखो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि नगर किस तरह से, नगर विस्तृत किस प्रकार से हुआ। तो यहाँ पे तीनों के अंदर में जो भीर टीला है, सिरकप है, सिरमुख है, इन तीनों के अंदर में अलग अलग तरीकों से विस्तार होते हुए दिखाया जाता है कि किस तरह से विस्तार हुआ। पर मेनली जब आप इसके बारे में बात करते हो कि किस तरह से विकास हुआ, किस तरह से विस्तार हुआ, तो यहाँ पे हम एंड ऑफ द रिजल्ट में तीनों को मिलाकर अगर एक लाइन में बोलूँ तो क्या देखने के लिए मिलता है कि ये जो दोनों पहाड़ियों के बीच में विभाजित करती थी, उसके बाद में जो वहां से नदी बहती थी ना, झेलम नदी, उसके कारण से क्या हुआ कि इसके जो क्षेत्र था, एक बड़ा क्षेत्र उपजाऊ उपजाऊ भूमि के रूप में बदलता चला गया। रीजन क्या था कि नदी वहां से पास से बह रही थी। नदी पास से बहने के कारण से क्या हुआ कि वहां पे क्या होता था, मिट्टी का एक कटता हुआ मिट्टी वहां पे इकट्ठा होने लगा। उसके कारण से धीरे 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 वो पूरा क्षेत्र उपजाऊ क्षेत्र के रूप में विकसित हुआ। ठीक है, और सबसे ज़्यादा उपजाऊ क्षेत्र किसी के लिए, कृषि के लिए उपलब्ध क्षेत्र के रूप में वो जाना गया। ठीक है, जल आपूर्ति भी वहाँ पर पूरी थी। ठीक है, मैदानी क्षेत्र के रूप में बढ़ा वो। ठीक है, तो इस तरीके से तक्षशिला घाटी को जो होकर वहाँ से गुजरती थी झेलम नदी, उसके कारण से उसको उपजाऊ बनाने का कार्य करती है। ठीक है, वहाँ पे साथ साथ में बात करोगे तो जैसे जनरल कनिंघम के बारे में आपने पढ़ा होगा हड़प्पा सभ्यता के अंदर में, जिन्होंने तक्षशिला घाटी और अन्य नगरों का सर्वेक्षण किया था। वहाँ पे उन्होंने कई सारे धार्मिक स्थल की जांच करी। ये जो टाइम पीरियड है अठारह सौ बहत्तर तिहत्तर की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पे उन्होंने विस्तार भी किया कि किस तरह से विस्तार हो रहा होगा। फिर उसके बाद में जॉन मार्शल भी आते हैं, वो भी तक्षशिला के अंदर में रुचि रखते हैं। उन्नीस सौ तीन के अंदर में उन्होंने अपने यहाँ पे उत्खनन कार्य किया। उन्नीस सौ तेरह में उन्होंने फिर से वापस से स्टार्ट किया। लगभग बाईस सालों तक यहाँ पे दो मौसम और शरद और बसंत ऋतु की खुदाई करते रहे। ठीक है, तो यहाँ पे अलग अलग जो इतिहासकार थे उन्होंने यहाँ पर क्या किया, अपना सर्वेक्षण किया है नगरों को बारे में जानने के लिए कि किस प्रकार से नगर रहे होंगे। ठीक है, यहाँ पे आप देखोगे सिरकप जो है, सिरकप के अंदर में कुषाण काल का जिक्र किया जाता है, सिरमुख सिरकप के अंदर में कि कुषाण काल के अंदर में किस तरह से यहाँ पे बहुमूल्य वस्तुएं मिली, क्योंकि कुषाण जो लोग थे वो इसी रास्ते से अंदर आए थे भारत के अंदर में। तो यहाँ पे कुषाण काल का, काल का भी काफ़ी सारे साक्ष्य प्रमाण मिलते हैं। ठीक है, समझ में आता है वाला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन भी हमारा इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन हम कहते हैं उत्तर गुप्तकालीन नगरीय से संबंधित पुरातात्विक साक्ष्यों का विश्लेषण कीजिए। अब देखो उत्तर गुप्त काल के अंदर में जो नगर से संबंधित पुरातात्विक जो सर्वेक्षण है उसके बारे में हम बात करते हैं। तो उत्तर गुप्त काल है क्या, पहले तो ये समझो। जब हम उत्तर गुप्त काल के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे नॉर्मली इस पूरे टाइम पीरियड के अंदर में जब हम उत्तर गुप्त काल की बात करते हैं तो एक प्रमुख नगरीय केंद्र के मायने में आता है कि किस प्रकार से नगरीय केंद्र विकसित हुआ। ठीक है, किस प्रकार से छोटे छोटे जो राज्य थे। ठीक है, जैसे आप उत्तर गुप्त काल की जब भी आप बात करोगे ना तो आपको ध्यान रखना है कि चेल, पाल, प्रतिहार, राष्ट्रकूट, जो ये पूरा जो एक गुट था ना, ये सामने विकास किया वहाँ पर, ठीक है। इन सबने वहाँ पर राज किया उत्तर गुप्त काल के अंदर में। चोल वंश आ जाता है, पाल वंश आ जाता है, प्रतिहार वंश और राष्ट्रकूट वंश, ठीक है, इन्होंने इसका विस्तार किया। इनके टाइम पीरियड के अंदर में ही उत्तर गुप्त काल सबसे ज़्यादा विकसित हुआ। इनके टाइम पीरियड के अंदर में ही नगरों का गठन हुआ, नगर बड़े विकास किए, राज्य का गठन हुआ, राज्य के गठन की प्रक्रिया चलाई गई, ठीक है। कृषि, धार्मिक, सांस्कृतिक, अन्य स्तर पर क्षेत्र का विकास हुआ, ठीक है। तो ये यहाँ पर माना जाता है उत्तर गुप्त काल का। जब भी हम स्टडी करेंगे ना, जब भी हम इसकी बात करेंगे तो चोल, पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूट, इन वंशों के बारे में हम बात करते हैं। जब हम बात करते हैं पुरातात्विक साक्ष्य के आधार पर किस प्रकार सा, तो देखो वहाँ पे हम देखते क्या है कि जो नगर का बसावट किस प्रकार से, नगर बना तो उसका स्ट्रक्चर किस प्रकार से, मैपिंग किस प्रकार से की गई, तो हम उसके बसावट की बात करते हैं। साथ साथ में हम बात करके चलते हैं कि बसावट में पुरातात्विक स्रोत किस प्रकार के थे, ठीक है। जो धार्मिक वास्तुकला है उसके बारे में बात करते हैं। आप दक्षिणी भारत में कभी ट्रैवल करोगे, चोल चाल, चोल, चेर, पांड्यन, कभी किसी वंश के वहाँ पे जाओगे तो आप देखोगे वहाँ के मंदिर का जो आर्किटेक्ट है वो बहुत अच्छा है, बहुत ही ज़बरदस्त है। तो किस प्रकार से बनाया गया, रीज़न क्या था, किस तरह से बनने का कारण था, वो सारा चीज़ें हम वहाँ पर देखते हैं, उसको स्टडी करते हैं, ठीक है। और वो अपनी खूबसूरती को दिखाता है। तो हम यहाँ पर गुप्त काल, जब भी उत्तर गुप्त काल के बारे में बात करते हैं तो किस प्रकार से वो विकास किया, नगरीय केंद्रों के रूप में किस तरह से विकसित हुआ, उसके बारे में आप यहाँ पे डिफाइन करोगे, ठीक है। किस तरह से वहाँ पे साहित्यिक अभिलेख ये सब जो थे, मृत जो मंदिर, ये सब किस तरह से बढ़े, और खंदक किले बंद घरों का आकार जो था, शिल्प कार्यकाल आदि जो थे, शिल्प के ऊपर में किस तरह से कार्य किए जाते थे, इन सभी चीज़ों के बारे में आप यहाँ पे बताओगे, ठीक है। तो ये पूरा उत्तर गुप्त काल के अंदर में क्या जाता है कि चोल, पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूट वंशों का हम जिक्र करते हैं, उनके नगरीय विकास की सभ्यताओं का जिक्र करते हैं, किस प्रकार से कृषि, धार्मिक, राजनीतिक प्रक्रिया, ठीक है, सांस्कृतिक स्तरों पर जो एक साथ विकास करता है उसके बारे में हम बात करते हैं, किस प्रकार से एकीकरण के द्वारा गुप्त काल प्रभावित करता है, अपने राष्ट्रों का निर्माण करता है, ठीक है, नगरों का निर्माण करता है, उसके बारे में बात करते हैं, नगरीय केंद्रीकरण के बारे में बात करते हैं, ठीक है। साथ साथ में हम यहाँ पे देखते हैं किस तरह से मंदिरों का विकास हुआ, पुरातात्विक साक्ष्य आधार पर किस तरह से उनकी बसावट थी, नगरों का बसावट किस प्रकार का था, इसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो इन पॉइंट्स के आधार पर आप इस क्वेश्चन को अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हो, अच्छे नंबर यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा था क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। यहाँ पे आपको टिप्पणी लिखना होता है, तो टिप्पणी आप इजीली लिख सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं होता, पर टिप्पणी से बेटर होता है, मैं क्वेश्चन को हमेशा सपोर्ट करता हूँ, तो टिप्पणी अगर जिसको लिखना है वो लिख सकता है। हड़प्पा समाधान समाधान क्या होता है, जहाँ पे लोगों को दफनाया जाता था, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं, question number six. Question number six के अंदर में कहता है मध्यकालीन दक्खन दक्खन की औद्योगिक नगर के विश्लेषण कीजिए। अब देखो दक्खन की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पे औद्योगिक नगर के बारे में बात करते हैं। अब देखो औद्योगिक नगर होता क्या है, मतलब एक तरह का इंडस्ट्रियल एरिया। आप दिल्ली के अंदर में रहे होगे तो आप सुना होगा वजीरपुर इंडस्ट्री एरिया, ठीक है, Bawana industry area. Industry area क्या मतलब, वहाँ पे किस तरह की फैक्ट्रियाँ लगी हुई हैं, किस तरह की कंपनी लगी हुई है, कितनी ज़्यादा कंपनी लगी हुई है, उसको बेसिस पे हम इंडस्ट्री एरिया कहते हैं, जहाँ पे इंडस्ट्रीज हैं, ठीक है। तो औद्योगिक नगर, इंडस्ट्रीज एरिया एक तरह से मान के चलो दक्कन का।
तो मध्यकालीन दक्कन के अंदर में जो सबसे ज़्यादा औद्योगिक क्षेत्र देखने के लिए मिलता है, शहरी क्षेत्र के आधार पर जो सबसे ज़्यादा विकास करता है वो वस्त्र उद्योग देखने के लिए मिलता है। लोगों के हाथ में उस टाइम पे जो कला था वो वस्त्र उद्योग का कला था। लोग ज़्यादातर वस्त्र उद्योग में कार्य कर रहे थे, ठीक है, और वस्त्र उद्योग का बहुत ज़्यादा विकास हुआ। सर्वाधिक जो वस्त्र उद्योग के अंदर में जो महत्वपूर्ण था कपास और रेशम उद्योग था, ठीक है। रेशम और कपास उद्योग का सबसे ज़्यादा वहाँ पे देखने के लिए मिलता है कि वहाँ पे सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता था। साथ साथ में देखोगे तो सूती वस्त्रों का भी केंद्र था, ठीक है। जैसे बुरहानपुर देखोगे महत्वपूर्ण सूती केंद्रों के तौर पर जाना गया, ठीक है। वहाँ पे विदेशी व्यापार के भी साक्ष्य मिलते हैं, जिसमें आप देखोगे तो ईरान, अरब, तुर्की से बड़ी मात्रा में व्यापार किया जाता था। अर्मेनियाई से बहुत बड़ी मात्रा में व्यापार किया जाता था, निर्यात किया जाता था उनसे, ठीक है। निर्यात के लिए ईरानी और अर्मेनियाई जो व्यापारी थे वो ईरान, अरब, तुर्की से बड़ी मात्रा में उनके द्वारा व्यापार किया जाता था, ठीक है। औरंगाबाद में सफ़ेद सूती के कपड़े और रेशम के सामान सामान के लिए प्रसिद्ध था। जो औरंगाबाद शहर था वो सूती के कपड़ों के लिए और रेशम के सामानों के लिए बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध था। ये सत्रहवीं टाइम पीरियड, सत्रहवीं शताब्दी के टाइम पीरियड की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। और कपास और रेशम उस समय के सबसे महत्वपूर्ण उद्योगों के अंदर में काउंट किए जाते थे, ठीक है। और ये जो पूरा जो ये विस्तार देखोगे ना, यहाँ पे जो ईरान के अलग अलग विद्वान आते हैं, अलग अलग, ठीक है, दक्कनी किलों के अंदर में शहर का विस्तार करते हुए देखते हैं। नदी के किनारों, ताप्ती जो नदी थी उसके किनारे पे सुंदर सुंदर जो किला था किस तरह से विकास कर रहा था मुगल काल के दौरान में, अपने जो वस्त्र समृद्धि, वस्त्र समृद्धि के लिए जाने जाते थे, किस तरह से उन्होंने बढ़ा, जरी के काम के लिए, सोने चांदी के कढ़ाई के लिए जाना जाता था, ठीक है। तो ये मुगल के टाइम पीरियड पे किस तरह से ईरान, इराक, अरब से जो व्यापार हो रहा था वो इनकी कलाओं के आधार पर किस तरह से वस्त्र उद्योग आगे बढ़ा, यहाँ पे हम उसके बारे में बात करते हैं। यहाँ तो सिर्फ मैं एक एग्जाम्पल लेके चल रहा हूँ वस्त्र उद्योग का, पर अगर आप जब दक्कन की बात करते हो तो यहाँ पे सोरा उद्योग भी आता है। सोरा काफ़ी मात्रा में उत्पादित किया जाता था, ठीक है। अब सोरा होता क्या है मुझे इसके बारे में एक बार आइडिया नहीं है, बट अगर जिसी किसी को अगर पता हो सोरा होता क्या है, मुझे कोई लिक्विड फॉर्म होगा सोरा, ठीक है, तो आप मुझे बताना सोरा होता क्या है। इसकी स्पेलिंग इस कुछ वो जो लिखा रहता है इस तरह से होता है सोरा। मुझे इसके बारे में आइडिया नहीं है कि सोरा होता क्या है, तो अगर आप में से किसी स्टूडेंट को पता हो, व्यूअर को पता हो, तो प्लीज़ बताना कमेंट करके कि सोरा होता क्या है, ठीक है। तो सोरा की बहुत ज़्यादा मांग होती थी, सोरा और चावल में मतलब इनकी मांग बहुत ज़्यादा डिमांड थी उस समय पे। इसका भी मुख्य आधार पर उपयोग किया जाता था, सोरा उद्योग के तौर पे जाना जाता था। हीरा उद्योग के लिए भी जो दक्कन था वो बहुत ज़्यादा फेमस था। कुतुबशाही और आदिलशाही राज्यों के दौरान में हीरे के लिए प्रसिद्ध खदानें थी, ठीक है। और रावलकुंडा और कुल्लेर जैसी जो खदानें थी वो हीरे के लिए बहुत ज़्यादा फेमस थी। तो हीरा उद्योग के लिए भी इन राज्यों को जाना जाता था। और मध्य जो मध्यकालीन दक्कन क्षेत्र था वो हीरा उद्योग के लिए भी बहुत ज़्यादा फेमस था, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे ना जब आप मध्यकालीन उद्योग की बात करते हो तो यहाँ पे वस्त्र उद्योग को बता सकते हो, सोरा उद्योग को बता सकते हो, हीरा उद्योग को बता सकते हो, जिसके कारण से आपको अच्छा खासा नंबर मिल जाता है, ठीक है।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा सेवेंथ है। सेवेंथ की हम जब हम बात करते हैं तो इसको हम थोड़ा सा रफली पढ़ते हैं, क्योंकि इस क्वेश्चन का जो एग्जैक्ट आंसर है आपके बुक में मुझे मिल नहीं रहा था, ठीक है। तो फिर भी हम इसको स्टडी करें तो अगर ये क्वेश्चन आ जाता है, मान लो हमने पढ़ा ही नहीं इस क्वेश्चन को, बुक में है ही नहीं, फिर भी क्वेश्चन पूछ लिया है, तो अब आंसर लिखे कैसे। तो क्वेश्चन पूछ क्या रहा है, गुजरात में मांडवी और मुंद्रा नगर के उदय और विकास की आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। देखो, सबसे पहले जब हम इसको इस तरह से माइंड सेट करके चलो कि जब भी हम नगर के विकास के बारे में बात करते हैं कि नगर का विकास हुआ किस प्रकार से, तो नगर में, नगर के विकास में सबसे बड़ा जो योगदान रहता है वो उद्योगों का रहता है। किस तरह से उद्योग इंडस्ट्रीज आ रही थी, पलायन किस प्रकार से लोगों का हुआ। दिल्ली का विकास आज के समय में क्यों हो रहा है, क्योंकि दिल्ली के अंदर में हर तरह के लोग हैं, अलग अलग जगह से लोग विस्थापित होकर दिल्ली में आके रह रहे हैं। बिहार से मतलब मान लो ट्वेंटी थर्टी परसेंट की जो पॉपुलेशन है ना वो दिल्ली में आके रह रही है। मैं भी बिहार से आके रह रहा हूँ, ठीक है। अगर हम सारे वापस अपनी अपनी जगह चले जाएं जो जहाँ से आया है, तो दिल्ली कंगाल हो जाएगा एक तरह से, आप ये मान के चलो, ठीक है। दिल्ली में कोई काम करने के लिए बचेगा नहीं, ठीक है। तो ये तो कभी भी जब नगरों का विकास होता है सबसे बड़ा रीज़न क्या रहता है कि वहाँ पे लोगों का पलायन किस प्रकार से हुआ, किस प्रकार से वहाँ की उद्योग इंडस्ट्री है। अगर यहाँ पे दिल्ली में अगर काम ही नहीं होता तो हम क्यों आते, यहाँ पे इंडस्ट्रीज थी, काम था, इसी कारण से है ना। तो उद्योग इंडस्ट्री, पलायन, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं। साथ साथ में नगरीय विकास की क्या योजना है, किस प्रकार से नगर का निर्माण किया गया, किस प्रकार से विकास किया गया, ये भी मैटर कर जाता है, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पे बता सकते हो गुजरात का। बट इस क्वेश्चन का आंसर जो था मुझे आपके बुक में मिला नहीं कहीं पर, ठीक है। तो अगर किसी व्यूअर को दिखता है तो मुझे ये भी बताइएगा कि ये कौन से लेसन में था, ठीक है। मैंने रफली चेक किया तो मुझे मिला नहीं, बट एक बार अगर किसी को मिलता है तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना, जिससे मैं वापस एक बार चेक कर सकूँ, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है औपनिवेशिक नगरों की विशेषता, विशिष्ट विशेषताओं का विश्लेषण कीजिए। ये नगर, ये विभाजित नगर कहे जा सकते हैं। देखो, जब हम उपनिवेशिक नगर की बात करते हैं तो उपनिवेशिक नगर किस टाइम पीरियड को हम कह रहे हैं? जब अंग्रेजों का टाइम पीरियड चल रहा था, अंग्रेज जब हमारे ऊपर शासन कर रहे थे, तो बिल्कुल हम इसको विभाजित नगर कह सकते हैं। पहले तो उनकी विशेषता बता दो कि क्या विशेषता ही थी। तो विशेषता नॉर्मल क्या होती है कि वो बहुत ज़्यादा समृद्ध बनाई गई थी, बहुत ज़्यादा सुरक्षित बनाए गए थे, ठीक है, किलेबंद आकार के बनाए गए थे। तो अलग अलग रीजंस थे, जैसे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद में जितने भी नगरों का निर्माण क्या करवाया गया अंग्रेजों के द्वारा में, वो किले बंद करवाए गए, क्योंकि उनको डर था कि कभी भी हम पर हमला हो सकता है। तो उस स्ट्रक्चर के अंदर में बनाया गया कि जिससे उनको सेफ्टी मिल सके। दूसरी बात ये नगर विभाजित नगर क्यों कहा जा सकता था कि जब उन्होंने कोलकाता के अंदर में टाउन्स का निर्माण करवाया तो ब्लैक टाउन और व्हाइट टाउन दो भागों में बांटकर उन्होंने करवाया, जिसके कारण से हम उसको क्या विभाजित नगर कहते हैं। व्हाइट टाउन के अंदर में अंग्रेज रहा करते थे, जो वहाँ के अधिकारी लोग रहते रहते थे वो रहा करते थे, पर वहीं पर ब्लैक टाउन के अंदर में जो गरीब लोग थे, जो भारतीय लोग थे, इंडियंस थे, वो रहा करते थे, मजदूर लोग रहा करते थे। तो उस तरह से वहाँ पर नगरों को दो भागों में बांटा गया, जिसको हम ब्लैक टाउन और व्हाइट टाउन के तौर पर काउंट करते हैं, ठीक है, समझ में आता है। अगला क्वेश्चन हमारा आता है क्वेश्चन नंबर नाइन, बॉम्बे मुंबई के एक महानगर के रूप में विकसित विकास की विकास किस प्रकार से किया उसके बारे में बताइए। देखो जो बॉम्बे है, बॉम्बे को स्टार्टिंग में पुर्तगालियों का मतलब वो गढ़ माना जाता था। पुर्तगालियों ने इसके ऊपर कब्जा किया, पुर्तगालियों के द्वारा इसको शासित किया गया। और बॉम्बे एक छोटा सा, मतलब ये नहीं कह सकते कि बॉम्बे बस छोटा सा एक शहर था, बॉम्बे छोटे छोटे द्वीपों से मिलकर बना हुआ था। सात टापुओं से, छोटे छोटे अन्य सात टापुओं से मिलकर एक पूरा शहर बना हुआ था। आज का जो बॉम्बे है ना, वो टापुओं पे बसा हुआ शहर है, ठीक है। उसको जोड़ा गया, आपस में जोड़ा गया टापुओं को, एक टापू यहाँ था, एक टापू यहाँ था, तो ऐसा करके जोड़ा गया, जिसके बाद वो बना। तो किस तरह से जोड़ा गया, तो मतलब माना जाता है कि पुर्तगालियों का पूरा यहाँ पे कब्जा था। 1530 के बाद सूरत में जब पतन हो जाता है 1530 में, उसके बाद यहाँ पे पुर्तगालियों ने अधिकार कर लिया और इसके आसपास के जो सात टापू थे उनके उन उन्हीं टापुओं को बम्बई कहा गया, मुंबई कहा गया, ठीक है। सत्रहवीं शताब्दी तक में पुर्तगालियों का यहाँ पे अधिकार रहा। फिर उसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी के जो अधिकारी सब थे उन्होंने उसको किराए पर ले लिया, ठीक है, किराए पर ले लिया गया। उन्नीस सौ सोलह सौ अड़सठ के अंदर में इस पर ईस्ट इंडिया कंपनी ने पूरी तरह से अधिकार कर लिया और 250 वर्षों के लिए एकीकृत शहर के क्षेत्र के रूप में इसको स्थापित किया, ठीक है। किस तरह से इसको शहर बनाना है उसके लिए 250 साल इन्होंने लगा दिए, ठीक है। जिसके कारण से सूरत के पतन के बाद पुर्तगाली जो थे और अंग्रेज थे अपना नियंत्रण स्थापित करना चाहते थे। दोनों आपस में लड़ रहे थे मुंबई के लिए कि मेरा है मेरा, इस तरह से चलता जा रहा था। 1680 के बाद में, ठीक है, 1680 के बाद एक कंपनी ने पूरी तरह से मुंबई को अपने अधिकार में ले लिया, उसके यहाँ पे मुख्यालय के रूप में उसको चुना गया, ठीक है, वहाँ पे मुख्यालय विकसित किया गया, ठीक है। और 1880 के आसपास में कपास के जो कच्चे कपास के विशाल यात्रा थी बॉम्बे से चीन के लिए निकाला जाता था, ठीक है, चीनी यात्रा निर्यात के लिए यहाँ पे बॉम्बे को चुना गया। ब्रिटेन में चाय की जो बढ़ती मांग थी वो उसको भेजने के लिए एक तरह से टापू के तौर पर विकसित किया गया और मुंबई से ही वहाँ पर भेजा जाता था, ठीक है। तो मुंबई का किस तरह से विकास हुआ, किस तरह से ग्रो किया, आपको यहाँ पे ये बताना है, ठीक है। तो इजी आंसर है, कुछ ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, आप इजीली बता सकते हो। सबसे लास्ट वाला चैप्टर है, चालीसवां चैप्टर है, उसमें आप इजीली जाओ, वहाँ पे थोड़ा सा पढ़ लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा क्या लिखना है इसके अंदर में। तो यहाँ पे हमारा नौवां क्वेश्चन खत्म हो जाता है। दसवां क्वेश्चन आपका टिप्पणी वाला है जो आप लिख सकते हो इजीली, कोई दिक्कत नहीं होगा उसके अंदर में, ठीक है। यहाँ पे आपका जो Questions Paper ये वाला खत्म हो जाता है। इसके बाद मैं दूसरे सब्जेक्ट के Questions Paper को करवाऊंगा। अगर आपके माइंड में कोई और क्वेश्चन है जो आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप कमेंट करके बता सकते हो, मैं उस क्वेश्चन पे एक स्पेशली प्रॉपर एक वीडियो बना दूंगा जिससे आपको उस वीडियो से उस क्वेश्चन को समझने में आसानी हो। तो यहाँ पे हम अपना वीडियो एंड करते हैं, बट एक रिक्वेस्ट रहेगा सभी व्यूवर से, आप लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, आप हमारे चैनल के मेंबरशिप से जुड़ें, ठीक है। आपके एक एक लाइक शेयर सब्सक्राइब करने से हमें मोटिवेशन मिलती है कि हम और अच्छे से मेहनत करके और अच्छी वीडियो बना सकें। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care all the.